Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है। हमारी टीम भी यहाँ आ चुकी है। स्टार्ट करते हैं सैंपल पेपर नंबर टू। और कल यहाँ पर इसका हमने पहला पार्ट कंप्लीट कर लिया था। क्वेश्चन नंबर 17 तक सारे बच्चों ने कर लिया था। स्ट्रक्चरल आइसोमर्स देखे थे खतरनाक तरीके के आप लोगों ने, आप लोग को याद होगा, है ना। आइसोमरिज्म देखी थी आप लोगों ने सी थ्री एच सिक्स ओ की, याद है। एक बार कीटोन बन गया था और एक बार क्या बन गया था, एल्डिहाइड बन गया था। क्या बन गया था, एल्डिहाइड। तो चलिए आज क्वेश्चन नंबर 18 से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 क्या कह रहा है, देखिए पहला question, draw a neat diagram of the human brain and label medulla and cerebellum. पहला पार्ट दिया गया है। Write the function of the above mention part. तो भाई दो क्वेश्चन के दो पार्ट दिए गए यहाँ पर। ये देखिए भाई साहब, यहाँ पर आपको ह्यूमन ब्रेन का डायग्राम बनाया गया है, ओके। और ह्यूमन ब्रेन का डायग्राम बनाने के बाद आप यहाँ पर इसका नाम दे दीजिए। तो ये बैठा है सेरेब्रम, है ना। ये क्या है भाई, मिड ब्रेन है, स्पाइनल कॉर्ड है, ये मेडुला अंदर बैठा हुआ है ना, इसको मेडुला बोलते हैं। और ये जो पार्ट है, ये छोटा सा पार्ट है, इसको सेरेबेलम बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, सेरेबेलम। तो बड़ा वाला पार्ट क्या है, सेरेब्रम, और छोटा वाला पार्ट क्या है, सेरेब्रम। सही बोल रहा हूं ना भाई? चलो ठीक है, बता देना। इसके बाद ये जो पिट्यूटरी ग्लैंड वगैरह हैं, हिंड ब्रेन है, चलो ठीक है। अब आगे बात करते हैं कि मेडुला का फंक्शन क्या है। तो मेडुला क्या, कंट्रोल ब्लड प्रेशर। मेडुला जो होता है किसको कंट्रोल करता है, ब्लड प्रेशर को। सलाइवेशन एंड वोमिटिंग, वोमिटिंग को कंट्रोल करता है मेडुला का पार्ट काम है ना। Cerebellum controls the precision of volume voluntary movement and equilibrium. तो भाई याद करके चले जाना, ये बायोलॉजी का पार्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका second part. Both over production and under production of growth hormone leads to disorder in the body, explain. Over production and under under production of growth hormone, मतलब ग्रोथ हार्मोन ज्यादा बन जाए या कम बन जाए, ये दोनों ही एक डिसऑर्डर को जनरेट करते हैं बॉडी के अंदर। कैसे समझाओ? तो देखिए भैया ये लिखा है, over production of growth hormone leads to the gigantism, gigantism, gigantism है ना, and its under production leads to dwarfism. क्या बनाता है ये, ड्वार्फिज्म। तो भाई दोनों को याद कर लेना, एक गीगामेटिज्म है और ड्वार्फिज्म है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन के लिए देखिए क्या कह रहा है भाई। हाँ भाई, Nupur needs a lens of power minus four, four point five dioptre. मतलब इसको जो नुपुर है, जो चश्मा लगा रही है, वो कितने का है, minus four point five dioptre. Minus को देखते ही मेरे चश्मे की याद आती है। बताइए इसको मायोपिया है, कौन सा लेंस है ये, कॉनकेव लेंस है, इसको मायोपिया है, है ना। हाँ, what kind of defect, myopia है, है ना। What is the focal length of the nature corrective lens, बताइए नेचर क्या होगा, कॉन्वेक्स कॉनकेव होगा, कॉनकेव होगा, और पावर लेंस की क्या निगेटिव होगी, है ना। Draw the ray diagram showing the defected eye and the correction of the defect, what are the causes of this defect. इसके आपको कॉजेस बताने हैं, मतलब पूरा का पूरा जो है मायोपिया यहाँ पर भर दिया है। देखिए ये देखिए खराब आंख। तो सबसे पहले देख लीजिए यहाँ पर फोकल लेंथ निकाली है तो one upon F equal to one upon forty five that is equal to zero point two two centimetre. एक मिनट देखना बेटा, यहाँ पर जो आपको पावर दी है वो डायप्टर में दी है कि नहीं दी है। पावर फोर पॉइंट फाइव है, पावर कितनी, फोर पॉइंट फाइव। तो बेटा इसको सॉल्व कैसे करोगे, हंड्रेड अपॉन फोर पॉइंट फाइव, तब ये आंसर आएगा सेंटीमीटर में। किसमें आएगा, सेंटीमीटर में। तो इस तरीके से ये सॉल्व कर लिया आपने, तो आ गया कितना अपने पास? 0.22 सेंटीमीटर। बोलो क्लियर है? सेंटीमीटर बदलने के लिए आपको किसका ऊपर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? 100 का। बोलो क्लियर है बच्चों? चलिए अब देखते हैं द करेक्टिव लेंसेज कनकेव। ये देखो बेटा खराब आँख, जब इन आपकी बॉडी इनफाइनाइट पे थी, जब आपका ऑब्जेक्ट कहाँ पे था? इनफाइनाइट पे, तो इमेज पहले बन रही थी। बोलो हाँ, मतलब आई बॉल आपकी क्या हो गई? लंबी हो गई। आई बॉल क्या हो गई आपकी? लंबी हो गई। बोलो यस और नो। तो क्यों होती आई बॉल बड़ी हो गई? बट आपने देखिए, आपने क्या करना है, इस ऑब्जेक्ट को आपको आगे सेट करना है, यहाँ पर सेट करना है। बोलो यस और नो। इस ऑब्जेक्ट को आपको आगे सेट करना है। तो हम क्या करते हैं, हम इसकी वर्चुअल इमेज यहाँ पर बनाते हैं और यहाँ पर हम एक रख देते हैं लेंस। क्या रख देते हैं? लेंस। तो जो इनफाइनाइट से आने वाली रेज हैं, इसको ये जो लेंस होगा वो यहाँ पर फोकस कर देगा और फाइनली इसकी इमेज जो है डाइवर्ज होकर के कुछ इस तरीके से यहाँ पर मिल जाएगी। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब कॉजेस की बात करते हैं। Due to the excess curvature of the eye lens, eye lens जो है लंबी हो गई, देख लीजिए। दूसरा elongation of the eye ball, elongation of the eye ball, eye ball जो है एलोंगेट कर गई है। Excess curvature of the eye lens, lens curve में ज्यादा हो गया, लेंस कर्व में क्या हो गया? ज्यादा, मतलब जो लेंस है पुचक गया है, लेंस क्या हो चुका है? पुचक गया है। अगर लेंस पुचक जाता है तो रेस को जल्दी मोड़ देता है, रेस को क्या कर देता है? जल्दी। तो या तो लेंस पुचक गया है, दूसरा या तो आई बॉल पीछे की तरफ फैल गई है, आई बॉल पीछे की तरफ फैल गई है। तो दो चीज याद रखना, due to excess curvature of the eye lens या elongation of the eye ball. समझ में आ गया ना? अगर लेंस सिकुड़ जाता है बच्चों, लेंस क्या हो जाता है? सिकुड़ जाता है, तो इमेज कहाँ बनती है? बाहर। कहाँ बनती है? बाहर। तो हाइपरमेट्रोपिया में आप क्या लिखोगे? यहां पर क्या बोल रहा है? एलोंग, यहां पर बोल रहा है एक्सेस कर्वेचर, है ना, और वहां पर क्या होगा? लेस कर्वेचर। क्या होगा वहां? चलो क्लियर हो गया, एनी प्रॉब्लम? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, क्वेश्चन नंबर 20 इंपॉर्टेंट है। What is reactivity series? Reactivity series जानते होगे, है ना। It is the series of some metal arrange across the arrange according to their reactivity, corresponding reactivity, relative reactivity, है ना। How does relative reactive, reactivity series of metal help in predicting relative activities of the various metal? बताइए किस प्रकार से आपकी मदद करती है। बिल्कुल मदद करती है, बता देंगे अभी थोड़ी देर में आपको। दूसरा पार्ट क्या दिया, suggest different chemical process for obtaining a metal from its oxide and metal in the middle of the reactivity series and metal towards the top of the reactivity series. Support your answer with one example. क्या बात है भाई साहब, मतलब पूरी की पूरी जो मेटलर्जी है वहां पर इसने शॉर्ट में पूछ लिया। कहता है रिएक्टिविटी सीरीज में जो टॉप में है उनको कैसे अलग करते हो भाई, उनको कैसे शुद्ध करते हो, कौन सी मेथड भाई? इलेक्ट्रोलाइट मेथड। कौन सी मेथड? इलेक्ट्रोलिसिस मेथड, है ना, मतलब इलेक्ट्रोलिसिस से आगे जैसे सोडियम हो गया, पोटेशियम होगा, उनको आप इलेक्ट्रोलाइटिक मेथड से अलग करते हो। और जो middle of the reactivity series में उनका क्या करते हो, सबसे पहले आप उनका आप जो है रोस्टिंग करते हो या कैल्सिनेशन करके ऑक्साइड बनाते हो, और ऑक्साइड बनाने के बाद क्या करते हो, उनका रिडक्शन करते हो। क्या करते हो? रिडक्शन। तो ये बच्चों पूरी जो कथा हम लोग पढ़ करके आए हैं, ये देखो इतनी शानदार वाली कथा, इसको याद कर लो। और I am sure बेटा ये क्वेश्चन आपको आने वाला है, अगर आपको अभी भी याद नहीं है तो ज्यादा समय आपके पास नहीं बचा, आप इसको याद कर लीजिए। कौन सा? ये नीचे वाला। ऊपर वाली कथा तो आप बड़े आराम से लिखाओगे। क्या है भाई reactivity series? The arrangement of the metal in the vertical column in the order of decreasing reactivity called reactivity series or activity series. A metal placed above the hydrogen in activity series displaces hydrogen from water or Acids. A metal placed at the top of the activity series would displace the metal below it. मतलब जो ऊपर वाला है वो नीचे वाले मेटल को बड़े आराम से डिस्प्लेस कर देगा। बट किससे डिस्प्लेस करेगा? उसके मेटेलिक सॉल्ट से। मेटेलिक सॉल्ट से एक्वस सॉल्यूशन से, उसके एक्वस सॉल्यूशन से। मेटेलिक सॉल्ट जो भी होगा वो एक्वस फॉर्म में होगा। Thus a more reactive metal displaces less reactive metal from its salt. हाँ भाई साहब, ये लाइन को इंपॉर्टेंट है, फ्रॉम इट्स सॉल्ट सॉल्यूशन। चलिए सेकंड पार्ट पढ़ते हैं। सेकंड पार्ट का ए है, ये देखिए क्या कह रहा है कि भाई middle of the reactivity series. तो middle of the reactivity series में कौन कौन है भाई साहब? Middle of the reactivity series में आयरन है। कौन है? आयरन है। तो ऐसो को करने के लिए क्या करते हैं अपन? पहले उनका ऑक्साइड बनाते हैं। क्या बनाते हैं? ऑक्साइड। फिर उनका क्या करा देते हैं? रिडक्शन। क्या करा देते हैं? रिडक्शन। तो ऑक्साइड बनाने की दो मेथड है बेटा, एक है कैल्सिनेशन, एक है रोस्टिंग। बोलो यस और नो। तो भैया जो सल्फाइड ओर है उनके लिए क्या यूज करना है? रोस्टिंग है। और जो कार्बोनेट ओर है उनके लिए क्या यूज करना है? कैल्सिनेशन। रोस्टिंग का मतलब होता है हाई ऑक्सीजन सप्लाई पे गर्म करना, और कैल्सिनेशन का मतलब होता है लेस ऑक्सीजन सप्लाई पे गर्म करना। चलो देखो, for obtaining metal are that are in the middle of the reactivity series, oxide of such metals can be reduced with coke carbon. Carbon क्या है बेटा? बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, इसका ऑक्सीजन खा लेगा, केवल बचा देगा फोर एफ ई, और ये क्या बन जाएगा? क्या? सी सी ओ टू। बोलो समझ में आ गया? यस। तो ये है, ये किसका है बेटा? मिडिल में जो एलिमेंट है उनकी रिएक्टिविटी सीरीज, क्योंकि क्वेश्चन ने पूछा है बीच में जो एलिमेंट है मॉडरेट वाले, मतलब ना ज्यादा तेज ना ज्यादा स्लो, उनकी आपको रिएक्टिविटी सीरीज दिखानी है, रिएक्टिविटी दिखानी है, ये हो गया। अगला देखिए टॉप पे बोला है for obtaining metal that at high in reactivity series, जो क्या है? हाई है, है ना, their oxide are reduced to the metal by a process called by process of electrolysis. Electrolysis से उनके जो, उनके जो सॉल्ट हैं, उनके जो ऑक्साइड्स हैं, उनको इलेक्ट्रोलिसिस मेथड से आप क्या करते हो? बदल देते हो। Example electrolysis of sodium chloride. देखो तो सोडियम आपको जो है नेचर के अंदर किस फॉर्म में मिलता है? सोडियम क्लोराइड फॉर्म में मिलता है। किस फॉर्म में? Sodium chloride. तो सोडियम क्लोराइड किस तरीके से देखो, तो एट कैथोड आप इलेक्ट्रोलिसिस करते हो तो एट कैथोड, कैथोड पे जो सोडियम होता है, सोडियम जो है एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर देता है। ओके, क्या बना देगा? Na plus, Na plus E that is equal to Na, Na plus E minus equal to that equal to Na and two C L minus that is equal to C L two plus two E. इस तरीके की रिएक्शन हुआ करती है ये एनोड और कैथोड में। ये रिएक्शन आप याद कर लीजिए, ठीक है ना बेटा। यहाँ पे थोड़ा सा सही कर लो इसको, Na plus E minus ये हो जाएगा, Na plus में E माइनस इलेक्ट्रॉन लेकर के क्या बना लेगा? सोडियम। क्या बना लेगा? सोडियम। अच्छा कैथोड पे क्यों इलेक्ट्रॉन लेगा? क्योंकि, क्योंकि कैथोड होता है निगेटिव, निगेटिव वाला इलेक्ट्रॉन दे देगा तो सोडियम बना लेगा, और क्लोरीन जो है एनोड पर जाके दो इलेक्ट्रॉन त्याग देगी तो क्या बना लेगी? प्लोर क्लोरीन गैस। और ये दोनों अलग अलग हो गए कि नहीं हो गए? तो इलेक्ट्रोलिसिस मेथड से किसको अलग किया जा सकता है? जिनकी रिएक्टिविटी क्या है? हाई है, है ना। तो फिर से इस रिएक्शन को बता दूं मैं क्या होगा। देखो बेटा Na प्लस रहेगा वो इलेक्ट्रॉन ले लेगा, Na प्लस रहेगा क्या ले लेगा? इलेक्ट्रॉन ले लेगा और बनाएगा क्या? Na। क्या बनाएगा? Na। इसके आयन प्लस और माइनस कैंसिल हो गए। अच्छा ये काम कहां पे होगा बेटा? ये काम कहां पे होगा? कैथोड पे। कहां पे होगा? कैथोड पे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन देने का जिम्मा किसके पास में है? कैथोड के पास में। तो ये काम बेटा कैथोड में होगा। बोलो यस। अब बात करते हैं दूसरा, जो क्लोरीन माइनस है बेटा वो एनोड पे जाकर के दो इलेक्ट्रॉन छोड़ देगा। दो इलेक्ट्रॉन क्या कर देगा? छोड़ देगा, ये लीव कर देगा। तो मैं लिख सकता हूं सी एल टू, क्योंकि यहां पे दो थे और प्लस दो इलेक्ट्रॉन भगा दिया इसने, तो टू ई माइनस। बोलो क्लियर है ना? चले आगे।
चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये देखो भाई साहब, अगला क्वेश्चन है question number 21। Improvement in our life style have resulted the greater amount of the waste generation. Give two example to support the give statement. Suggest one change that we can incorporate in lifestyle in order to reduce non biodegradable waste. Non biodegradable waste को बचाने के लिए, कम मतलब करने के लिए हम अपनी लाइफ स्टाइल में क्या चेंज कर सकते हैं? वही है ना, रीयूज, रिसाइकल, है ना, हाँ, आर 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 वाला जो सिस्टम है उसको हम यूज कर सकते हैं। चलिए इसको पढ़ देना है। अब देखिए, yes, increase use of the disposal item like the plates, plastic item, polythene etcetera. The use of the aluminium foil and plastic ware are packaging at a small scale and large scale has resulted in the greater amount of the waste. समझ गया ना, मतलब इन चीजों को आप बहुत ज्यादा यूज कर रहे हो जिसके कारण वेस्ट बहुत बढ़ चुका है। बोलो यस और no. To do, to reduce non biodegradable waste, polythene bags and plastic container should be reuse. इनको बार बार रीयूज करना चाहिए। बोलिए हाँ, क्लियर हो गया? तो ये इसका आंसर दे दिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड पार्ट है। The following organism form a good chain, insect, hawk, grass, snake, frog. भाई देखते ही मुझे समझ में आ गया है कि सबसे ऊपर लेवल पे कौन होगा, हॉक, क्योंकि आसमान में जो उड़ता है, मतलब मेरे समझने के लिए, ऐसा नहीं कि जो उड़ता है वो ऊपर रहता है, है ना। हॉक सबसे टॉप लेवल पे, ट्रॉपिक लेवल पे है। Which of these with the highest concentration, लो भाई जो बोला वही हो गया। सबसे ज्यादा कंसंट्रेशन किसमें होगा, हॉक पे होगा। Of the non biodegradable chemical, name the this phenomenon. बेटा इसको बोलते हैं बायोमैग्निफिकेशन। क्या बोलते हैं इसको? बायोमैग्निफिकेशन। जो नॉन बायोडिग्रेडेबल कंसंट्रेशन बढ़ती जाती है उसको बोलते हैं non biomagnification. The hawk will have greatest amount of the chemical because it is the highest level of food of the chain. बोलो yes और no? Okay, the phenomenon is called biomagnification. बोलो क्लियर है बेटा? चलिए अगला कर चलते हैं और वाला question, what do you understand by water has water has water watershed management, है ना। List any two advantage of the watershed management. देखो भाई ये नया है, आई थिंक ये सिलेबस से हट गया ना, ये watershed management, management of natural resources हट गया टॉपिक से। चलिए तो ये देखिए, scientific soil and water conservation is called watershed management, मतलब सॉइल का और वाटर का। चलो खैर इसको छोड़ दो, ये हट गया है तो आप लोग मत पढ़ो इसको। चलिए अगला देखते हैं, नेक्स्ट वाला पार्ट क्या है। Human beings occupy the top level in the food chain. Human being जो होते हैं फूड चेन में टॉप लेवल पे होते हैं। What are the consequence of this on our body? Human being occupy the top level in any food chain. What are the consequences of these in on our body? चलिए, <sighs> yes, maximum level of biomagnification अब occurs here because the progressive accumulation. अगर ह्यूमन बीइंग सबसे टॉप लेवल में होते हैं तो सबसे ज्यादा बायोमैग्निफिकेशन अकर होगा। बोलो हाँ या ना, यस और नो, है ना। We get very small amount of energy, only 10% of the previous energy level get transferred at each trophic level. और आपको पता है कि जो सबसे ऊपर होता है ट्रायंगल में, देखा है ना आपने, उसको एनर्जी क्या मिलती है सबसे कम, क्योंकि नीचे वाले लेवल से ऊपर वाले में एनर्जी कितनी केवल मिलती है, 10%। तो 10% रूल में जो टॉप एनर्जी, टॉप कंज्यूमर होता है उसको एनर्जी सबसे कम मिलती है कि ज्यादा मिलती है, कम मिलती है, इसलिए ये नुकसान हो जाता है। चलो आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सेक्शन बी आ चुका है।
आइए, What do you observe when you added few drops of the acetic acid in the test tube containing phenolphthalein? तो बेटा फिनोप्थिलीन कैसा इंडिकेटर है? बेसिक इंडिकेटर है, और आप क्या डाल रहे हो इसमें? एसिटिक एसिड। क्या डाल रहे हो? एसिटिक एसिड। दूसरा है डिस्टिल्ड वाटर, तीसरा है यूनिवर्सल इंडिकेटर, और चौथा है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, मतलब बेटा NaHCO3। तो क्या क्या कांड होगा आपको लिखना है। देखिए भाई साहब, सबसे पहले सबसे पहले देखिए एसिड देते हैं, तो भैया एसिड जो होगा रिमेन कलरलेस, क्योंकि जो फिनोप्थिलीन है वो कैसा इंडिकेटर है? बेस, मतलब वो बेसिक को पहचानता है। किसको पहचानता? बेस को। और बेस को पहचानेगा तो एसिड उसका कुछ कर नहीं पाएगा। बोलो हाँ है ना। अगर आपने यहीं पर फिनोप्थिलीन में NaOH मिला दिया जाता तो फिनोप्थिलीन जो था वो कलरलेस से क्या हो जाता? गुलाबी हो जाता, पिंक हो जाता, यस डार्क पिंक हो जाता, बट इसमें कुछ नहीं होगा। अगली बात करते हैं डिस्टिल्ड वाटर में, तो acid will dissolve in distilled water, उसका डाइल्यूशन हो जाएगा, वो पतला हो जाएगा, फॉर्मिंग अ क्लियर सॉल्यूशन, मतलब के, केवल क्या हो गया? डाइल्यूट हो गया। क्या हो गया? ओके भाई, अब बात करते हैं यूनिवर्सल इंडिकेटर क्या देता है। तो यूनिवर्सल इंडिकेटर में अगर आप मिलाओगे तो आपको पता है यूनिवर्सल इंडिकेटर रिलेटिव स्ट्रेंथ देता है, रिलेटिव स्ट्रेंथ। तो जो आपका एसिटिक एसिड है वो वीक एसिड है। कैसा एसिड है? वीक एसिड है। तो एसिड नीले को लाल करता है, हाँ या ना? तो एकदम लाल नहीं होगा, क्योंकि लाल किसमें होगा? जो सॉलिड बिल्कुल बहुत हार्ड वाला जो एसिड होगा, यस और नो। तो ये क्या होगा? वीक एसिड, इसलिए कौन सा कलर देगा ये? Orange colour, orange colour with the acidic acid. Okay, अब अगर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को मिलाओगे तो आपको पता है कि NaHCO3 क्या है बेटा? ये बेसिक सॉल्ट है। क्या है ये? बेसिक सॉल्ट है। अगर आप इसके साथ जो एसिटिक एसिड मिला दोगे, इसके साथ एसिड मिलाओगे तो आपको पता है कि अगर कार्बोनेट को आप एसिड मिलाते हो तो आपको पता है क्या निकलती है? CO2 गैस। कौन सी गैस निकलती है? और CO2 गैस के निकलने, अगर आप एसिड मिलाओगे कार्बोनेट के साथ तो कौन सी गैस निकलती है? CO2। तो सॉल्ट बनेगा, CO2 बनेगा और वाटर बनेगा। याद आया क्या क्या बनता है बेटा, है ना? तो सॉल्ट बनेगा, CO2 बनेगा और वाटर बनेगा। और CO2 फुसफुसाहट के साथ निकलती है, जिसको बोलते हैं एफरवेसेंस। क्या बोलते हैं? एफरवेसेंस, फिज बोलते हैं। Sodium hydrogen carbonate will give brisk effervescence due to the formation of CO2 gas. बोलो क्लियर है भाई? तो ये सारे के सारे क्लियर हो चुके हैं। बढ़िया क्वेश्चन था ये, इस टाइप का क्वेश्चन आना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई। हाँ, Riya performs two set of experiment to study the length of the foam, oh length of the foam formed which are as follows. ठीक है भाई, इधर देखिए जो रिया है ये एक्सपेरिमेंट कर रही है दो बार, दो दो एक्सपेरिमेंट कर रही है। वो देखती है कि जो फोम बन रहा है, फोम यानी झाग, फोम यानी झाग कितना बड़ा बन रहा है। She take 10 ml of distilled water in a test tube and adds 5-6 drop of liquid soap and shakes the test tube vigorously. और उसने क्या किया भाई साहब, 5-6 ड्रॉप ऑफ लिक्विड सोप लेकर के उसने इसको मिला दिया, ठीक ना। चलो भाई साहब बहुत बढ़िया। She take 10 ml of distilled water in a test tube A, adds 5-6 drop of liquid soap with a half spoonful calcium sulphate on the shakes test tube. What your observation and reason. देखो भैया दो केस हो रहे हैं। पहले वाले में क्या उसने सीधे सीधे पानी, साबुन का पानी लिया है, 5-6 ड्रॉप और उसमें उसको टेन एम एल पानी मिला करके जो है उसको शेक कर रही है। दूसरे में उसने पानी लिया है, पाँच छह ड्रॉप लिक्विड सोप की भी ली है, मगर क्या मिलाया है? कैल्शियम सल्फेट। क्या मिलाया है? कैल्शियम सल्फेट। तो आपको दोनों ऑब्जर्वेशन को देख करके बताना है कि दोनों में क्या फर्क आएगा। आइए देखते हैं। नंबर वन में length of the foam will more, क्या होगी? बड़ी फोम बनेगी, because it consist of the soft water, it consist of the soft water. But आपको पता है कि जिसमें सी ए एस ओ फोर मिला है वो अंदर जाकर के ब्रेक हो जाएगा कैल्शियम और सल्फेट आयन में, बोलो हाँ है ना। और कैल्शियम और सल्फेट आयन क्या कर देंगे? उसकी हार्डनेस को बढ़ा देंगे, हार्डनेस को बढ़ा देंगे। और हार्ड वाटर जो होता है वो फोम देता नहीं है, मतलब इसमें बिल्कुल भी झाग नहीं निकलेगा या कम झाग निकलेगा। Set two will form less foam because it consist hard water due to the presence of calcium sulphate. बोलो क्लियर है ना? चलिए भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं। हम्म, <clears throat> ये वाला हो गया इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। अच्छा ये पुराना वाला आ चुका है, हाँ दोबारा आ गया है।
बी का है।
चलिए चलिए चलिए, यस। <clears throat> चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। A student observe a permanent slide showing asexual reproduction in yeast. Draw the diagram of the observation he must have made from the slide. Name this process also. तो बेटा आपको, आपको ये जो रिएक्शन है, आपको ये जो, अ, प्रोसेस आपको बतानी है कि वो एक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को देखता है यीस्ट में, तो बताओ भाई ये क्या हुआ होगा, कौन सी प्रोसेस हुई होगी बताइए। हाँ ये बिल्कुल सही, ये बात है, ये हुई होगी बडिंग। क्या हुई होगी ये? बडिंग। तो ये बडिंग का डायग्राम तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि इस तरीके से देखिए यहाँ पे बड निकलते हैं, पेरेंट सेल होती है, हाँ या ना। तो ये मैं आपको बता चुका हूँ, बस इसका डायग्राम बनाना आपको आना चाहिए, तो इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है? A student conducted an experiment to show CO2 release during the respiration. मतलब एक स्टूडेंट है वो शो करता है कि CO2 जो होती है सांस लेने में, सांस छोड़ने में निकलती है। List two precaution that he has she must take for obtaining correct observation. उसको जो प्रिकॉशन ध्यान में रखनी चाहिए वो क्या क्या है वो आपको बताना है। आइए देखते हैं नंबर वन प्रिकॉशन क्या है। Number one, the setup should be air tight. ये कोई एक्सपेरिमेंट होगा जर्मिनेशन से रिलेटेड, है ना। ये क्या है? Air tight. Germinating seeds leaving should be use. Germinating seeds leaving should be use. तो आई डोंट नो, ज्यादा बायो का पार्ट है, आप इसको देख लीजिए अपने हिसाब से। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ऐसा क्वेश्चन आपको आ चुका है, मैं करवा चुका हूं। क्या करना पड़ता है? Change in voltage upon change in current, yes और नो, क्योंकि V इक्वल टू कितना होता है? I R, V equal to I R, तो V upon I equal to कितना बनता है? आर। फिलहाल मैंने देखा नहीं कि आर पूछा है कि नहीं पूछा है। यस शायद देखिए कह रहा the values of the current I flowing the given resistor corresponding values of the potential difference V across the resistor is given. Current दी गई है, वोल्टेज दिया गया है। Plot a graph V and I and calculate the resistance of the resistor. तो बहुत शानदार इसका ग्राफ बना लीजिए आप, देखिए वी और आई के बीच में ग्राफ ड्रॉ कर दीजिए। और इसके बाद आप ये देखिए किन्हीं भी दो पॉइंट को बीच लेकर के, चाहे हम इनको इनको ले लें, चाहे आप इनको इनको ले लें, जिनकी रीडिंग दो आपको पॉइंट को पता हो, तो क्या कर देंगे V upon I.
क्योंकि V equal to कितना होता है? I into R तो I equal to change in voltage upon change in current. तो दो वोल्टेज और दो करंट के बीच का डिफरेंस निकाल के डिवाइड कर दीजिए। तो ये देखिए दो वोल्टेज आपके पास में है 10.2 से लेके 3.4 देख लेता हूँ डायग्राम में। 10.2 3.4 देखिए वोल्टेज कहाँ पे बदल रहा है? 10.2 ये देखिए यहाँ पे 10.2 है और ये पॉइंट है अपने पास कितना? 3.4 अब आप कहोगे सर इतना बड़ा क्यों डिफरेंस ले लिया? देखिए यहाँ से यहाँ तक। आप बेटा कहीं का भी ले लो, आंसर बिल्कुल सेम आएगा, आप चाहे यहाँ का ले लो। बोलिए ऐसा नो, आपको दो पॉइंट के बीच का डिफरेंस लेना है। ये देख लीजिए, चलिए मैं यहीं से निकाल देता हूँ। देखिए हाँ देखिए वोल्टेज ये है और ये है, बोलिए ऐसा नो। तो चेंज इन वोल्टेज देखो ज़्यादा वाला माइनस कम वाला, तो 3.4 माइनस वन पॉइंट कितना? 6, और upon current equal to 1.0, 1 minus zero point कितना? 5। तो देखिए कितना हो जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस और अठारह, वन पॉइंट सिक्स है, मतलब कितना हो गया 1.8, और ये वन माइनस जीरो पॉइंट फाइव कितना होता है? 0.5। बोलिए क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो आंसर इसका डैश से dash cancel, answer 18 by five ohm. कितना आएगा? 18 बाई फाइव ओम। तो चेक कर लेते हैं, इसका आंसर 18 बाई फाइव ओम आना चाहिए है, है ना? यस, 18 बाई फाइव, <clears throat> एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यस यस, चलिए 18 बाई फाइव देखते हैं। तो अपना आंसर कितना आया है? 18 बाई फाइव, डिवाइड कर देता हूँ, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ये पाँच गया, बोलिए हाँ या ना? हाँ, आठ में से पाँच गया, कितना बचा? थ्री, है ना? तो यहाँ पे कितने बार जाएगा? जीरो, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव सिक्स जा थर्टी। तो इधर से इतना कितना आ रहा है? थ्री पॉइंट सिक्स आ रहा है, थ्री पॉइंट कितना आ रहा है? सिक्स आ रहा है। तो इन लोगों ने ये वाली रेंज ली है ए एम बी एम, थोड़ा सा डिफरेंस हो गया, हल्का सा वेरिएशन हो गया है। बाकी आप चाहें तो किसी भी में लेके निकाल सकते हैं, चाहे इससे इससे निकाल लें, चाहे इससे इससे निकाल लें, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। बोलिए कब बन जाएगा ना, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? चलिए ये हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, in given ammeter, in in a given ammeter a student sees the, देखो भाई ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट है, अच्छे से ध्यान देना, ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट वाला आ गया, ठीक है ना। पहले मैं क्वेश्चन नंबर 27 करा दूँ। Draw a path of the light ray passing through the prism, label angle of incidence and angle of deviation in the ray diagram. बेटा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें डायग्राम आपको बनाना है बहुत प्यार से और कुछ भी नहीं है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तो आपको ये देखिए ये बना हुआ है लेवल डायग्राम आपके पास, ठीक ना। इस डायग्राम को जितना जी भर के देखना चाहो देख लो, बहुत काम का है ये। ये देखिए सबसे पहले आपके पास में ये है इंसिडेंट रे, कौन सी रे है? इंसिडेंट रे। ये यहाँ से गई है, देखिए इसके बाद क्या बनाई है? नॉर्मल। ये क्या है बेटा? नॉर्मल। नॉर्मल के साथ ये एंगल कहलाता है एंगल ऑफ इंसिडेंस, हाँ या ना। अब ये देखिए नॉर्मल इधर भी आएगा, बोलो हाँ। अब ये रे इधर पे निकल गई कि नहीं निकल गई? क्योंकि जब नॉर्मल रेयरर टू डेंसर जाएगी तो क्या होगी? बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल. तो ये देखिए एंगल आर वन बन गया, ये रिफ्रैक्शन एंगल है, बोलो हाँ या ना। अब इसके बाद ये रे इस फेस पे टकराई, अब यहाँ पर नॉर्मल ये सेट कर दीजिए, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब bend away from the normal, तो ये निकल गई है। ये एंगल कहलाता है एंगल ऑफ इमरजेंस। क्या कहलाता है? एंगल ऑफ इमरजेंस। तो देखिए ये है आपके पास इंसिडेंट रे, ये है रिफ्रैक्टेड रे, कौन सी है? ई एफ रिफ्रैक्टेड रे है, और एफ से लेके एस कौन सी है?
इमरजेंट रे। कौन सी रे है? इमरजेंट रे। अब देखिए आप इंसिडेंट रे को थोड़ा ऊपर की तरफ बढ़ाइए, ये इंसिडेंट रे को आपने ऊपर की तरफ बढ़ाया और आपकी जो इमरजेंट रे है उसको ऊपर की तरफ बढ़ाया, तो ये जो एंगल मिला इसको बोलते हैं एंगल ऑफ डेविएशन। क्या बोलते हैं? एंगल ऑफ डेविएशन। तो बस इस तरीके से आपको ये डायग्राम बना करके आ जाना है। एंगल ऑफ आई को एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ डी को एंगल ऑफ डेविएशन बोलते हैं। चलिए, तो ये काम पूरा हो चुका है। अब इसके बाद बताना है अपन को अगला वाला क्वेश्चन, मैं उसको बता रहा हूँ। ये जो पार्ट में सेकंड वाला क्वेश्चन आया है ये थोड़ा सा मेहनत मांगेगा, देखिए इसको करवाता हूँ मैं। चलिए, ये क्वेश्चन आपके पास है। In a given ammeter student sees needle indicate 17 division in ammeter while it performing experiment verifying Ohm's law. The ammeter has 10 divisions between 0 to 0.5, then what is the value of corresponding 17 division. देखो भाई साहब क्या कह रहा है, 0 से लेके 0.5 के बीच में कितने खांचे हैं? 10 खांचे। बोलो हाँ है ना। मतलब ये देखो 0 है और ये 0.5 है, 0.5 है, इसके बीच में कितने स्लॉट हैं? 10 हैं। तो एक कितने का हुआ? एक हुआ 0.05 का, हुआ कि नहीं हुआ? यस और नो? अरे कैसे निकालते हैं अगला?
टेन गुना हो गया डिवाइड बाय टेन हाँ वही ना डिवाइड बाय
हाँ 10 गुना हो, 10 भाग हो गया 10, तो 0.5 माइनस कितना? 0 डिवाइड बाई कितना?
टेन।
10, तो एक लीस्ट काउंट कितने का हुआ? 0.05। अब कह रहा है कि अगर 17 डिवीजन टच कर रहा है तो कितना होगा? तो एक डिवीजन है 0.05 का, तो 0.05 गुणे कितना? 17। बोलो यस और नो। 17 गुणे 5 कितना होता है? 85। यस और नो? 85, जीरो लगा दो। चलिए डेसिमल कितने डिजिट के बाद है? दो डिजिट के बाद में है, तो आंसर 1 2, तो आंसर कितना होगा? 0.85। कितना होगा? 0.85। तो यहाँ पर जो करंट आपको मिलेगी वो मिलेगी कितनी? 0.85 एम्पियर। बोलिए समझ में आ गया? तो यस, इस तरीके से आपको निकालना है 0.85 एम्पियर। तो ये थोड़े से, अ, हल्का सा इसमें ब्रेन लगाना पड़ेगा। तो ये दूसरा पेपर भी बच्चों जो हमने कल स्टार्ट किया था वो आज खत्म हो चुका है बहुत अच्छे से। आई होप आपको ये पेपर बहुत बढ़िया से समझ में आया होगा, है ना। और इस पेपर की फिर से प्रैक्टिस करिए, इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे third paper. Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited.